राम राम सा, मैं गीता चौधरी। आज आपा बनावा बेसन री बर्फी। जद भी घरे मिठाई बनाने री बात आवे तो के यार इतो ताम झाम करन इतनी माथा फोड़ी करन कौन बनाई, लेकिन आज मैं आपने बिल्कुल आसान तरीके हूँ बिल्कुल कम सामग्री में एकदम सही माप तोल रे साथे बर्फी बनाने तरीको बताऊंला। इन तरीके था बर्फी बनावोला तो इतनी बढ़िया और दानेदार और स्वादिष्ट बनेला कि एक बार बनाने और बाद में हमेशा घरे ही बनान खावनी पसंद करोला, बाहर री तो लानी भूल ही जाओला। तो हाला बनावनी हरू करा। तो बर्फी बनाने वास्ते हेंगू पहला आप एक कढ़ाई ले लेवा एंड बिन में डाला घी। तो अट मैं 230 ग्राम घी लियो हूँ, 250 ग्राम रे हिसाब आप बनावा तो बिन में 230 ग्राम घी लियो। था चाहो तो पूरो 250 ग्राम भी ले सको और 230 ग्राम भी ले सको। घी थोड़ो सही बराबर हुए नहीं मात्रा में जन बर्फी है जो बहुत ही बढ़िया बने। हमें मैं अटे 250 ग्राम ही बेसन ले लियो। बेसन हल्को सो जो मोटो वालो हुआ करे नहीं वो लियो हूँ मैं इन महीने। मोटो बेसन हूँ बर्फी है जो एकदम दानेदार और बहुत ही स्वादिष्ट बने। एंड थोड़ो बनाने रो तरीको भी एकदम सही सही हुई अपनो जो एकदम ना तो मुंडे में चिपे है ना बात, इतनी दानेदार और बढ़िया बर्फी बनन तैयार हुई। हम गैस री आंच एकदम मीडियम ही रखनी है एंड इन्हें आप बढ़िया सेका। खुरपो आपने लगातार फेरतो रहना है, छोड़नो नहीं है। स्टील री कढ़ाई में थोड़ो चिपिया हलो करे। आप लोग क्या वो के इमें नॉन स्टिक में या पचे एल्यूमिनियम में मत बनाया करो खानो, पर स्टील है जगह कितनी भी बढ़िया बढ़िया कढ़ाई लिया हुआ तो भी एडीज निकल जावे हमेशा। तो और देखो बेसन अपनो बढ़िया हिगो है, इनो कलर एकदम चेंज हुगो है। हम इन माथे आपो गालनो थोड़ो दूध, अट आधी कटोरी दूध लियो, बिन मैं तीन चार बार कर कर थोड़ो थोड़ो डालूँ। इनु कई हुई कि अपन बर्फी में एकदम दानों पड़ जाई और एकदम दानेदार बर्फी बनन तैयार हुई। आ बहुत ही अच्छी ट्रिक है, आप इन तरीके जरूर बनाई जो एकदम दानेदार बिना दानों पाड़ियो ही दानेदार बर्फी बन जाई, जो कि अपन मुंडे में चिपे भी नहीं और खाने में ना भी बढ़िया लागी। इनमें मावे री भी जरूरत नहीं है, बिना मावे भी इतनी बढ़िया बर्फी बनी। और था दूध नहीं डालो, यदि मावो डालो तो दूध मत डाल जो, दूध री जरूरत को नहीं। और मावो नहीं डालो तो थोड़ो सो आधो कप इन महीने दूध डाल देनो, तीन चार बार करन थोड़ो थोड़ो डालनो है। विन बाद में आप दूध डाले बाद में और थोड़ो चिपकिया ज़्यादा करे तो इन्हें फटाफट फेर तो रहना है, छोड़नो नहीं है। यूं नहीं था छोड़ दियो तो पूरी बर्फी है जकी खराब हो जाला। हम दूध डालन आप इन्हें बढ़िया पकाई लियो है, दो एक मिनट और पकायो। अब आप इन्हें चाशनी बनाई ला। तो चाशनी बनाने वास्ते मैं ढाई सौ ग्राम ही शक्कर ली हूँ। अट चीज़ों सब बराबर रही बर्फी मायने, बेसन शक्कर और घी तीनों चीज़ें बराबर रही। तो ढाई सौ ग्राम बेसन, ढाई सौ ग्राम शक्कर और घी मैं यानी बीस ग्राम कम लियो हूँ, था चाहो तो बराबर ले सको। आ चीज़ मैं थाने बताई दी। हमें शक्कर महीने आप बिल्कुल आधो कप पानी डाल दियो, नीनी चाशनी बना लेवा है। उठी आप जो बेसन रखियो भी नहीं हल्को फेर तो रहनो है, क्योंकि कढ़ाई बहुत गर्म है तो बेसन नीचे चैट जाला। अट अपने एक डेढ़ तारी चाशनी बनावनी है। शक्कर हकरी घुल जाए जन इन महीने दो एक चमचा दूध कूट दा। इनु कई हुई कि चाशनी जकी गंदगी है बाहेंग ऊपर आ जी।
देखो इन तरीके गंदगी आ जाए जन आप कई करा एक चमचो ले परोन ऊपरू हैंग काट लेवा। इनु अपनी चाशनी है जकी एकदम साफ हो जाई। हमें चाशनी चेक करने वास्ते या तो था इनो तार लेन चेक कर सको या पछे एक कटोरी रे मायने पानी डालन विन मायने यूं बूंद गिरावो नहीं जन अपनी बूंद अजे पूरी फैल रही है कटोरी रे मायने तो अपनी चाशनी तैयार नहीं हुई है। इन मायने अपन एकदम एक चम्मच इलायची रो पाउडर एंड ऑरेंज कलर लियो मैं, ऑरेंज जो फूड कलर आया करे बिल्कुल पिंच एक लियो हूँ वो नेक दियो, इनु कलर थोड़ो बढ़िया आई। वे तो नेक दीजो न्यू की बात को नहीं, अपन बेसन घणो ही बढ़िया हिक्योड़ो है तो कलर यूं ही बढ़िया ही जाई। हमें आप भले चेक कर लो तो देखो पानी महीने हमके मैं बूंदो नेकी जन बूंदो है जो कि एकदम फैले नहीं, हगी जटे जट नेकी उठे उठे रह गई है, यानी अपनी चाशनी एकदम सही है। दो तरीका होया करे चाशनी चेक करना, एक तो था अंगूठे और आंगली रे बीच यूं लेन बिने यूं चेक करो नहीं जन बिन महीने एक डेढ़ यूं तार बनी तो तार बन जा तो ठीक है, यूं नहीं हम जावे तो था पानी महीने बूंदा नेक यूं भी देख सको। तो इन बाद में आप फाचो बेसन आलो घोलियो है जो आप गैस माते रख दा है इन महीने आ चाशनी कूट दा। अट मैं आधो चमचो जायफल और जावित्री रो पाउडर लियो हूँ बनान, बहुत ही अच्छो स्वाद आवे इन महीने, थान कन हुए तो जरूर डाल जो इन महीने। अब चाशनी ने बेसन ने बढ़िया मिलाई लेवा है, एक डेढ़ मिनट तक इन और पकाई लेवा, इनु ज़्यादा अपन हमें नहीं पकावनी है। हली इन महीने हम पकाई दी तो अपनी बर्फी है जकी कड़क उजाला, तो इन बात रो ध्यान रखनो है। थोड़ो वीडियो देख था छोड़ दो के की कोनी हमें तो आपा बनाई लेवा, पण हवड़ू हम जिन वीडियो नहीं देखो और पहले ही बनाना हरू कर दो तो बात चीज़ सही नहीं बने, फच था को यार मार तो एडी बनी कोनी, तो चीज़ पहला अच्छे देखो बिन हम जो फच वीडियो बनाना शुरू करो। तो अगली चीज़ों ने बढ़िया मिलाई दी, बेसन है न जको अपनो चाशनी नी आपस में बढ़िया मिल गई है। एक डेढ़ मिनट लागो है मैंने एकदम धीरे गैस माते, हमें अपन गैस बंद कर देना है और इन्हें बढ़िया मिला और एक थाली रे मायने सर्व कर लेवा। इन्हें बढ़िया मिलाई दियो हैंड गैस बंद कर देवा। हमें एक अटे थाली ले ली हूँ मैं और थाली में थोड़ो घी लगाई दा, पूरी थाली में बढ़िया घी लगाई लेवा। इनु अपनी बर्फी है जिकी फाची होरी निकली चिपे नहीं। हमें अपन गरम गरम गोलियों जिन मैंने कूट देना है, ठंडो नहीं करना है, यूं नहीं था कढ़ाई पड़ी राख दो लान ठंडो उजाला। और देखो स्टील की कढ़ाई है नहीं जिन थोड़ो घणो तो नीचे चेंट ही गो है, कितनी कोशिश करी तो ही। इन बाद में इन्हें बढ़िया सेट कर लो, थाली ने एकदम यूं थपथपावा जन एक हिरकी हो जाई पूरी थाली रे महीने। थपथपा इन्हें पाँच एक मिनट ठंडी होने वास्ते रख दो।
पाँच एक मिनट बाद में आप इन माथे चांदी वर्क लगाई देवा। तो चांदी वर्क नहीं लगाओ तो ही कोई बात नहीं, यूं इनमें स्वाद में की फर्क नहीं पड़े, पर दिखने में थोड़ी फूटरी लागे। ऊपर अट मैं पिस्ता ली, पिस्ता ने हकरी कूट मई मई बुरी बुरी कर ली। हम इन्हें पिस्ता ने ऊपर बुरकाई दो है, इन पन्नी ऊपर दबाई दो थोड़ी, ताकि पिस्ता है जी मई जितने ऊपर नहीं रहे। पाँच एक मिनट ही जो काम अपन कर देना है, हली होगी तो पिस्ता नहीं जावेला महीने। बिन बाद में अपन इन्हें बर्फी रे हिसाब रा कट लगाई दो। कट थान मनपसंद था लगा सको, मैं चक्की रे हिसाब रे कट लगाऊँ इन महीने। हल्की सी गिली वे जने जिन महीने कट लगाई देना है, नहीं तो पछे दोहरा लागे, सही नहीं लागे। कट लगा पर आप इन्हें घंटे भर वास्ते छोड़ देवा। एक घंटो पड़ी रही या एक ज़्यादा टाइम हो जाए तो की बात को नहीं, पर जल्दी वे थाने तो घंटे भर तो अपन राखनी चाहिए। घंटे भर बाद इन्हें अपन चक्की बाहर काट लेवा। तो देखो मैं डेढ़ एक घंटो लगभग इन्हें छोड़ दी है। डेढ़ घंटे बाद देखो अपन एकदम बढ़िया बर्फी जमन तैयार होगी है, कितनी बढ़िया जमी है। इन महीने अपन मेजरमेंट रो ध्यान रखना है, बाकी की काम नहीं करना है, बस चीज़ सही सही अपन डालो एंड एकदम सही बनाओ तो एकदम बढ़िया मार्केट जड़ी अपनी बर्फी बनन तैयार हुई। आ देखो कितनी होरी निकले है। आप घी लगायो थाली में बढ़िया, बिन कारण आ बिल्कुल होरी होरी निकले, बिल्कुल चिपी नहीं है थाली रे। एंड था देख सको कितनी बढ़िया बनी है। एंड ढाई सौ ग्राम में, ढाई सौ ग्राम ही मैं बेसन लियो, बिन महीने अपनी कितनी हारी बर्फी बनन तैयार होगी।